पाँच हज़ार नौ सौ उनतीस का यहाँ पर मैंने प्रॉफिट बनाया है। पाँच हज़ार नौ सौ उनतीस का यहाँ पर मैंने प्रॉफिट बनाया है आज के दिन। ये आज का प्रॉफिट है और यहाँ पर मैं लगातार पंद्रह दिन से प्रॉफिट बना पा रहा हूँ। यहाँ पर आप चाहे तो चेक कर सकते हो, मैं यूट्यूब पर हर दिन वीडियो डाल रहा हूँ कि हर दिन मैं यहाँ पर प्रॉफिट बना रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर मैंने कोई कैंडलस्टिक पैटर्न का यूज़ नहीं किया, किसी भी strategy का यूज़ नहीं किया। यहाँ पर मैंने एक वीडियो बनाया था कि नौ बज के पंद्रह मिनट की कैंडल का यूज करके मॉर्निंग में नौ बज के पंद्रह मिनट की जो कैंडल होती है ना, उसी का यूज करके यहाँ पर मैं प्रॉफिट बनाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं आपको पूरी strategy भी सिखाने वाला हूँ और आपको बताना चाहता हूँ कि किस तरह से मैं प्रॉफिट बना रहा हूँ, हर दिन किस तरह से प्रॉफिट बन रहा है। पंद्रह दिन से कंटिन्यू एक भी दिन लॉस नहीं हुआ, कंटिन्यू प्रॉफिट बना पा रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं एक सीक्रेट आपको बताने वाला हूँ, नौ बज के पंद्रह मिनट की जो कैंडल है ना, इससे पे आपका प्रॉफिट बन जाएगा। तो कैसे इसका यूज करना है, किस तरह से करना है, यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले बताना चाहता हूँ कि आज कैसे प्रॉफिट बुक किया, ताकि आपको अच्छे से strategy समझ में आए। ओके, नौ बज के पंद्रह minute market gap up open हुआ। Okay, market gap up open हुआ, नौ बज के पंद्रह मिनट की ये कैंडल है। ओके, कोई strategy use नहीं, कोई कैंडलस्टिक पैटर्न का यूज नहीं। तो सिंपल से आपको क्या करना है, मार्केट गैप अप अगर खुल रहा है, देखो प्रोसेस हमेशा आपको ध्यान से सुनना चाहिए, आप प्रोसेस को ध्यान से नहीं समझते इसलिए आप प्रॉफिट नहीं बना पाते। यहाँ पर मेरा एक ही रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को कंप्लीट देखना, स्किप करके मत देखना, तभी आप अच्छे से समझ पाओगे। और मैं जो आपको बताना चाहता हूँ कि किस तरह से आप भी डेली का प्रॉफिट बनाओगे। डेली का एक लॉट से आप शुरुआत करो, एक लॉट से शुरुआत करो, आप दो हज़ार से करो, तीन हज़ार से करो। अगर प्रॉफिट नहीं हुआ तो सीधा यहाँ पर इस वीडियो पे आना, कमेंट में आकर बताना कि सर मैंने इस strategy का use करके प्रॉफिट नहीं हुआ। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर हर दिन प्रॉफिट होता है, हर दिन प्रॉफिट होता है। बस आप प्रोसेस को ध्यान से सुनना, मैं प्रूफ करके दिखाने वाला हूँ। आज मैं प्रूफ करूंगा, आज मैं आपको लाइव प्रूफ करूंगा। प्रॉफिट भी यहाँ पर मैंने आपको दिखाया। तो जैसे मार्केट यहाँ पर गैप अप ओपन हो, देखो मैं strategy अभी बता रहा हूँ, जैसे ही मार्केट गैप अप ओपन हो, ओके, हर दिन आप चेक कर लेना, पूरा चार्ट चेक कर लेना, एक मंथ का चेक करना, दो मंथ का, यानी कि पूरा का पूरा आप चार्ट चेक कर लेना कि मार्केट अगर गैप अप खुलता है, मार्केट का ट्रेंड कोई भी हो, मार्केट का अप ट्रेंड हो या फिर डाउन ट्रेंड हो, इससे हमें कोई लेना देना नहीं। मार्केट अगर गैप अप खुल रहा है, मार्केट अगर गैप अप खुल रहा है तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि मार्केट जैसी गैप अप खुले, ऊपर की तरफ, जो भी ऊपर की तरफ एक रेजिस्टेंस बनाए, जो भी रेजिस्टेंस बनाए, उसी पॉइंट पे आपको यहाँ पर कोई भी ऑप्शन को, पुट ऑप्शन को यहाँ पर आपको बाय कर लेना है। समझ में आ रहा है? देखो ध्यान से समझना, मार्केट गैप अप फिल करने के लिए आता है। ओके, मार्केट यहाँ से लेकर यहाँ तक, एक बार मैं आपको क्लियर करके बताता हूँ। मार्केट।
एक मिनट, मार्केट यहाँ से गैप अप ओपन हुआ, करीब यहाँ पर 40 पॉइंट गैप अप ओपन हुआ, मान लो मोटा मोटा 40 पॉइंट आज गैप अप ओपन हुआ मार्केट आज से के दिन। Okay, market gap up open हुआ तो ये जो गैप है ना, इस गैप को फिल करने के लिए मार्केट जरूर नीचे आता है। भले ही यहाँ पर 15 मिनट के बाद आए, 20 मिनट के बाद आए, आधे घंटे के बाद आए, लेकिन मार्केट जरूर गैप अप फिल करने के लिए आता है। ओके, लेकिन आपको टारगेट रखना होगा। किस तरह से टारगेट रखना होगा, तो मार्केट जैसी गैप अप ओपन हो तो मार्केट जो भी हाई बनाए, मार्केट जैसे ये नौ बज के पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज होगी, जैसे ही मार्केट ने मान लो यहाँ पर इसने हाई बनाया था, ओके, जो मैंने एंट्री ली थी वही मैं आपको आज के दिन बताता हूँ कि मार्केट ने हाई बनाया नौ बज के पंद्रह मिनट की कैंडल, जैसे ये कैंडल क्लोज हुई, जैसे ये कैंडल क्लोज हुई, ये वाली कैंडल बन रही थी, अभी इंडिसीजन कैंडल दिखाई दे रही है, काफ़ी अच्छी ग्रीन कैंडल बन रही थी, ये जो ग्रीन कैंडल बन रही थी तो इसी कैंडल पे मैंने एंट्री ले ली थी। देखो यहाँ पर एंट्री के लिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मार्केट गैप अप फिल करने के लिए जरूर आता है, जो गैप होता है ना उसे फिल करने के लिए जरूर आता है। तो ये जो कैंडल है ना, इसी पे मेरी एंट्री बन गई थी। यहाँ पर मैंने पी साइड में एंट्री बनाई थी, पीई। ओके, आप इन द मनी में करो, आउट ऑफ द मनी में करो। यहाँ पर मैंने तेईस हज़ार का, यहाँ पर आप देख सकते हो तेईस हज़ार का यहाँ पर मैंने पी ऑप्शन यहाँ पर बाय किया था। यहाँ पर मैंने टोटल लॉट आप यहाँ पर देख सकते हो, टोटल यहाँ पर मैंने दस या बारह लॉट लिया था, शायद बारह लॉट लिया था। ओके, बारह लॉट यहाँ पर मैंने बाय किया था और यहाँ पर मैंने इसे होल्ड करके रखा। यहाँ पर मैंने कोई भी टॉप लॉस नहीं लगाया। देखो यहाँ पर टॉप लॉस लगाना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन मैंने कोई भी स्टॉप लॉस नहीं लगाया क्योंकि मुझे मार्केट से चाहिए था पंद्रह बीस पॉइंट के आसपास मुझे मार्केट से चाहिए। मार्केट आपको इजीली दे देगा, पंद्रह बीस पॉइंट मार्केट आपको इजी देगा, चाहे कॉल साइड में जाओ या फिर पुट साइड में जाओ। लेकिन काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस होता है कि मार्केट अगर गैप अप खुल रहा है तो यहाँ पर आप बीस क्या पचास पॉइंट भी कैचअप कर लोगे, कॉन्फिडेंस आता है। इसलिए यहाँ पर मैंने पी साइड का ट्रेड लिया था। इस कैंडल पे मैंने ट्रेड लिया था पाँच दस पंद्रह, पंद्रह मिनट तक मैंने वेट किया, पंद्रह बीस मिनट तक। मार्केट यहाँ से जैसे जैसे ऊपर जा रहा था तो यहाँ पर मुझे तीन हज़ार तक लॉस दिखाई दे रहा था, यहाँ तक मुझे तीन हज़ार तक लॉस दिखाई दे रहा था। मैंने बिल्कुल एग्जिट नहीं किया, बिल्कुल नहीं एग्जिट किया, तीन हज़ार तक लॉस दिखा रहा क्योंकि यहाँ पर मेरी एंट्री बनी है और मार्केट यहाँ से ऊपर गया है। और जैसे ये जैसे यहाँ पर ये रेड कैंडल बनी तेजी से, तो जो मेरा लॉस था तुरंत कवर होके यहाँ पर मैं प्रॉफिट में आ गया। तो यहाँ पर मैंने इस कैंडल पे बिल्कुल एग्जिट कर दी। यहाँ पर मैंने 15 पॉइंट कैचअप किए।
पंद्रह पॉइंट यहाँ पर मैंने कैचअप किए। जैसे मेरा पंद्रह पॉइंट बना तो यहाँ पर मेरा प्रॉफिट बन रहा था पाँच हज़ार के आसपास मेरा प्रॉफिट बन रहा था, पाँच हज़ार समथिंग कुछ था। ओके, पाँच हज़ार के आसपास जैसे ही मेरा यहाँ पर प्रॉफिट हो गया मॉर्निंग में सुबह सुबह तुरंत यहाँ पर मैंने एग्जिट कर दिया। आप अपने हिसाब से टारगेट रखना, आप दस पॉइंट, बीस पॉइंट या पचास पॉइंट, पचास पॉइंट भी मार्केट देगा, लेकिन पचास पॉइंट के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा वेट करना पड़ेगा। एक घंटा भी वेट करना पड़ सकता है या फिर दो घंटा भी वेट करना पड़ सकता है, लेकिन मार्केट आपका टारगेट ज़रूर हिट कराएगा। लेकिन सुबह सुबह अगर आपका प्रॉफिट हो रहा है, चाहे आपका चालीस पॉइंट का हो चाहे बीस पॉइंट का हो, जो भी आपको प्रॉफिट मिल रहा है उस प्रॉफिट को आपको बुक कर लेना चाहिए। डेली का अगर प्रॉफिट बनाना चाहते हो, अगर आप बड़ा रिस्क लेना चाहते हो तो, तो आप यहाँ पर मार्केट में रुक सकते हो, कोई बात नहीं। लेकिन आप डेली का अगर अच्छा खासा प्रॉफिट बना, डेली का अगर आपको हज़ार रुपये का भी प्रॉफिट हो गया ना तो भी मैं मानता हूँ अच्छा खासा प्रॉफिट है, उस प्रॉफिट को भी आप लेकर निकल जाओ। आप जैसे जैसे यहाँ पर प्रैक्टिस करोगे, जैसे जैसे यहाँ पर प्रैक्टिस करोगे तो आपको यहाँ पर डेली का अच्छा खासा प्रॉफिट होने लगेगा। लेकिन एक बात हमेशा ध्यान में रखना, यहाँ पर हम टॉप लॉस नहीं लगाते। अगर मार्केट गलती से ऊपर चला गया तो आपको क्या करना है, तो आपको बस होल्ड करना है जब तक मार्केट पुल बैक देने के लिए नीचे नहीं आता। वन गो में तो मार्केट ऊपर नहीं जाता, वन गो में तो मार्केट ऊपर नहीं जाता, तो मार्केट एक पुल बैक देने के लिए नीचे ज़रूर आता है। मान लो यहाँ पर मैंने बाय किया था, ठीक है, यहाँ पर तो मैंने बाय किया था, यहाँ पर मैं इसे कट कर देता हूँ और मार्केट यहाँ से ऊपर चला जाता। ओके, गया भी था, यहाँ पर मैंने दूसरे या तीसरे दिन जो ट्रेड लिया था ना, मार्केट यहाँ से ऊपर भी गया था, यहाँ से मार्केट ऊपर गैप अप ही ओपन मार्केट खुला था, गैप अप ही मार्केट खुला था। और जैसे गैप अप खुला तो मार्केट यहाँ से जो ग्रीन कैंडल बनी, एक दो तीन चार ग्रीन कैंडल बन गई, चार ग्रीन कैंडल बन गई, मुझे आठ हज़ार के आसपास लॉस दिखाई दे रहा था, तब भी यहाँ पर मैंने एग्जिट नहीं किया। लॉस तो बिल्कुल नहीं एग्जिट करेंगे, लॉस पे एग्जिट बिल्कुल नहीं करेंगे। और जैसी कैंडल बनी ना, एक दो, दो कैंडल में यहाँ पर मुझे प्रॉफिट हो गया, यानी कि मार्केट एक दो तीन चार ग्रीन कैंडल बनी और दो ही यहाँ पर रेड कैंडल बनी, क्योंकि पी साइड का जो प्रीमियम होता है ना काफ़ी तेज़ी से बढ़ता है, क्योंकि मार्केट यहाँ पर धीरे धीरे ऊपर जाता है और जैसे मार्केट गिरता है ना काफ़ी तेज़ी से मार्केट गिरता है। ये हो गया गैप अप का। ओके, यहाँ पर मैं आपको और एक एग्जांपल दिखाता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझे। अभी मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ कि आज का एग्जांपल, एक कल का एग्जांपल। ओके, कल का एग्जांपल ले लो। मार्केट गैप अप खुला, एग्जाम्पल के लिए आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर मार्केट यहाँ से गैप अप खुला, यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर आप काउंट करोगे तो करीब पचास पॉइंट गैप अप। ओके, पचास पॉइंट गैप अप खुला और यहाँ पर भी मैंने प्रॉफिट बनाया, उसका भी वीडियो मैंने डाला है। यहाँ पर आप देख सकते हो, वीडियो भी चेक कर सकते हो कि यहाँ पर भी मैंने वीडियो भी बनाया कि यहाँ पर मैंने किस तरह से प्रॉफिट बनाया था। ओके, मार्केट गैप अप खुला, मार्केट में जो कैंडल बनी ना, ये जो रेड कैंडल बन रही ना, काफ़ी बड़ी ग्रीन कैंडल बनी थी, आपको अभी रेड दिखाई दे रही होगी, लेकिन ये काफ़ी मार्केट गैप अप खुलने के बाद ये काफ़ी बड़ी ग्रीन कैंडल बनी। तो सारे लोग यहाँ पर क्या सोचते कि मार्केट अब यहाँ से ऊपर चला जाएगा, लेकिन नहीं, जैसे ही यहाँ पर ये कैंडल ऊपर की तरफ जा रही थी तो यहाँ पर मैंने सेल कर दिया था, यहाँ पर मैंने पुट ऑप्शन को बाय कर लिया था, सॉरी सेल नहीं किया था, पुट ऑप्शन को यहाँ पर मैंने बाय किया था। और यहाँ पर अच्छा खासा दो तीन कैंडल में ही यहाँ पर मैंने profit बना लिया। दो तीन कैंडल में मतलब कि शायद यहाँ पर अपनी एंट्री हुई थी और यहाँ से लेकर यहाँ तक मैंने करीब यहाँ पर मैंने एक दो तीन, ओके, यहाँ पर हुई थी अपनी एग्जिट, अड़तीस पॉइंट कैचअप किया था, अड़तीस ही पॉइंट जो अड़तीस पॉइंट कैचअप किया था, जहाँ पर मेरा कल का अगर profit देखोगे, कल का profit, ये कल की बात कर रहा हूँ, कल का profit अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मेरा कैपिटल कम लगा था, इसलिए यहाँ पर मेरा profit कम हुआ था। करीब आठ हज़ार सात सौ के आसपास कुछ profit हुआ था, समथिंग आठ हज़ार सात सौ के आसपास से मेरा profit हुआ था, कैपिटल थोड़ा कम था। ओके, यहाँ पर भी मैंने profit बनाया था। यहाँ पर भी आप एग्जाम्पल देख सकते हो। और अगर आप एग्जाम्पल की बात करें तो और काफ़ी सारे एग्जाम्पल है। आप यहाँ पर daily का जो भी गैप अप ओपन हो, ओके, जो भी जिस दिन गैप अप मार्केट ओपन होगा उस दिन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर तो साइडवे है, गैप अप वाले के दिन देखते हैं, जिस दिन मार्केट गैप अप खुला होगा मार्केट साइडवे काफ़ी, हाँ यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर भी गैप अप खुला है। ओके, यहाँ पर भी मार्केट गैप अप खुला, हाई बनाया, हाई बना के मार्केट काफ़ी तेज़ी से नीचे आया, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसने हाई बनाया था यहाँ पर। ओके, नौ बज के पंद्रह मिनट की कैंडल एक क्लोज हुई और यहाँ पर मान लो आपकी एंट्री यहाँ पर हुई। ओके, यहाँ पर कहीं पर भी आपकी एंट्री हो गई, ठीक है। और यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर आप बात करें तो यहाँ से लेकर यहाँ तक तो भी आपको यहाँ पर साठ पॉइंट मिल रहे, सिक्सटी पॉइंट, सिक्सटी पॉइंट आने के मान लो आप अपना profit अपने कैपिटल के हिसाब से कैलकुलेट कर लेना, आप कितना कैपिटल यहाँ पर यूज कर रहे हो। ओके, सिक्सटी पॉइंट भी नहीं, पचास पॉइंट भी पकड़ लो, चालीस पॉइंट पकड़ लो, तीस पॉइंट पकड़ लो, लेकिन मार्केट गैप अप फिल करने के लिए ज़रूर आता है। हमेशा ध्यान में रखना, गैप अप फिल करने के लिए ज़रूर आता है। तो यहाँ पर आज का वीडियो काफ़ी बड़ा हो रहा है, तो यहाँ पर मैं गैप अप के बारे में तो बता दिया, अब मैं गैप डाउन के बारे में भी बताऊंगा, लेकिन वो नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा। आप कमेंट करना कि गैप डाउन अगर खुलता है तो किस तरह से profit बुक करना होता है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आप यहाँ पर कमेंट करोगे तो यहाँ पर गैप डाउन के बारे में भी बताऊंगा, मार्केट अगर गैप डाउन खुलता है तो आपको किस तरह से profit बुक करना है और किस तरह से यहाँ पर profit करना है, आप कमेंट कर देना, यहाँ पर इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।